नमस्कार आप देख रहे हैं आर्भेट नियूज और मैं हूँ आपके साथ अर्चना इस बक्त हम भोजपूर जिले के खिसरहिया पंचायत के मोकंपूर ग्राम में मौजूद हैं बता देखी अभी जिस तरह से खिस रहिया पंचायत में मुख्या का चुनाब हो रहा है बार्ड सदर्शा का चुनाब हो रहा है बार्ड परसत का चुनाब हो रहा है और तवाम जो प्रत्यासी हैं अपनी अपनी किस्मत आजमा रहे हैं और सभी मैदान में उतर रहे हैं इसी बीच अभी हमारे साथ खेस रहिया पंचायत के ग्राम मुहकमपुर की उम्रा बती देवी जी है जो भी अपनी किस्मत आजमा रही है बार्ड तदर साफ के पदपर इन्होंने भी चुनाब लगने का मन बना लिया है और वो मैदान में उतर गई है तो उनके बहतर भविस के लिए उजबल भविस के लिए हमारा आरभट नियुज उन्हें धेर सारी सुबकामनाये देता है तो जैसा कि आपने तो मन बना लिया है इस बार चुनाब में खरे होने का तो गाउं में सबसे पहले देखा जाता है कि सबसे ज्यादा सिच्छा की समस्या होती है बिद्या क्या सबसे पहले एप क्या कीजिए इसको कैसे सो शुष करवा इए गिए इसको में विठेट सुनमीर तडिवर स्कॉल में चाहिए चाजिए उन्हें अच्छा पढ़ाइब ने चाहिए मैं घुजस एम रAT जोन समया कस्व만 का मबढ़ाइं उना चाहिए उन्दाइन में उन आप बताईए जाकर सरकार के बास है किस गाव में इसकूल में टीचर चाहिए इस मस्टर चाहिए पढ़ाने के लिए बच्छा सब कभई रहा है अच्छा सब मस्टर लाइए बोलें के अमी सब अच्छा ग्रामी निलाके में देखा जाता है कि बैसे तो सिच्छा काफी ही बच्छा जाता है तो वैसे केस में अगर कोई आपके दर्वाजे पे आए जैसे आप सदर्सा बन जाती है और कोई महिला मदद के लिए यह कि उनके पती डिमांड कर रहे हैं उन पर अत्याचार कर रहे हैं तो उस परिस्टिती में आप क्या कि जाएगा जाएंगे मुखिय उनके लिए आप फरी होईएगा उनके लिए उनके लिए हम बोलेंगे और ग्रामीन अलाके में सरको को भी काफी ही मतलब की मिटी के हैं पके सरक नहीं है और काफी ही मुखिल होती है लोगों को आने जाने में मालीजिए अगर कोई बिमार पढ़ जाता है तो अस्पताल तक महुचने में काफी दिक्कत होती है तो उसके लिए आप क्या करिएगा अगर आप जी जाती है तो जी जाएंगे तो पहले सबसे पहले गली गुची का सब सड़क नहीं सब आच्छा करेंगे जितने के बाद है अजित कराएंगे तो और पानी की वेबस्ता जैसे कि पाइप देखे सहरों तक जैसे कि हमारे देश की प्रधान मंत्री है नरेंद्र मोदी जी उन्होंने कहा है कि घर घर में सौचाले होना चाहिए लगवग सहरों में तो प्रते घर में सौचाले की वेबस्ता है पर ग्रामीन इलाके में आज भी लोग सौच के लिए गाउं में खेतों में जाते हैं और उस इस्तिति में काफी महिलाओं को भी काफी दिखते होती है कभी कई बार वो कई प्रकार के सिकार होती है कई सामना मुसीबतों का सामना करना पड़ता है तो आप लोगों को किस तरह से अवेर कीजेगा किस तरह से समझाएगा कि अपने घर में मुख्यास जो सरकार के तरफ से.. पैसा आता है। सरकार मेला की घर में दिजिए। उसे हम बोलेंगे कि सोचाले बनवाईए अपना घर में धन्यवाद तो ये थी खिस रहिया पंचायत के ग्राम मुहकमपूर की बाड सदर्स्ता प्रत्यासी उम्रा बती देवी जी जो इस बार अपने भाग को आजमा रही हैं इस ग्राम की समस्याओं को देखकर इस बार इन् के बहतर भविस्ट के लिए हमारा आर्भत नूज इन्हें धेर सारी बधाई देता है धर्नमाद तो हम लोग की यही कामना है कि यह इस बार चुनाप जी जाए और लोगों की यह सारी समस्याओं को दूर कर दे तो फिलाल के लिए इतना ही मैं अर्चना आपसे बिदा लेती अगर आपने हमारे आर्भत नूज को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यूटूपर जाकर सब्सक्राइब कर ले साथ ही बगल में बने वेल आइकन को दवा दे और खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहे आर्भत नूज नमस्कार